नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2Danimation और 2Danimation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा Parenting कैसे करते हैं। हम इस कैरेक्टर जो आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पे, इस कैरेक्टर पे हम Parenting कैसे करते हैं उसको अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं दिखा रहा हूँ यूडीमी पे मैंने अभी कोर्स लगाया हूँ जो कि Animate CC का है, जिसमें कि हम कंप्लीट कोर्स में आपको दिखाऊंगा जो कि स्टार्टिंग से लेके एक्सपर्ट लेवल तक, जिसका जो है कॉस्ट जो है अभी आपको पाँच सौ उनचास रुपये पड़ेगा। आप देख सकते हैं ये, और ये से, सिर्फ और सिर्फ सेवन आवर्स के लिए है। अगर आपको ये जो कोर्स अच्छा लगता तो आप जो है परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज का टॉपिक देखते हैं। तो दोस्तों मैं आज की वीडियो में दिखाऊंगा कि Parenting कैसे किया जाता है। तो Parenting के लिए दोस्तों आपको पहले से इस कैरेक्टर को प्रॉपर जो है तैयार करना होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने हर किसी को लेयर वाइज में क्रिएट किया था, हर पार्ट को अलग-अलग करके आप देख सकते हैं। और इस, इसका जो एंकर पॉइंट है वो भी आपको प्रॉपर सेट करना पड़ता है पहले ही, जिस अकॉर्डिंग से आप एनिमेशन करना चाहते हैं। उसके बाद हम Parenting को यूज कर सकते हैं। तो Parenting दोस्तों होता क्या है कि हम जैसे ये बॉडी है, बॉडी के साथ-साथ हमारा पैर भी चलना चाहिए और इस पैर के साथ-साथ हमारा जो है मिडिल पैर जो है वो चलना चाहिए और मिडिल लेग के साथ-साथ ये भी चलना चाहिए। और जब हम इसको एनिमेट करें तो ये पूरा चले, तो इस लेवल का जो है पेरेंट बनाया जाता है। तो हम देखते हैं कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए लेयर में अगर देखते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन है शो Parenting व्यू करके, इस पे हम क्लिक करते हैं। जब क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है Parenting मोड एक्टिवेट हो गया है। अब हमें क्या करना है, देखना है कि किसको हमको Parenting करना है। जैसे बॉडी है और बॉडी के साथ साथ हमको लेग जो इसका पैर है इसको हमको पेरेंट करना है, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। और जो ये यहाँ पे देखिए एक जो कलर ऑप्शन है, इस पे अगर ले जाते हैं तो आपको क्या होगा, जो है माउस का पॉइंटर चेंज हो जाता है, आप देख सकते हैं। तो और इसको ड्रैग करके इस टाइप से ड्रैग करना है और बॉडी पे रख देना है। आप देख सकते हैं एक, एक लाइन क्रिएट हो गया है। इस टाइप से जो है ये पेरेंट बन गया है बॉडी का, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से जो है इसको हमको इसमें पेरेंट करना है, इसको ये पेरेंट बनेगा। तो हम क्या करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और इसको ड्रैग करके इस पर रख देते हैं। और इसी टाइप से जो ये जो जूता है, ये जूता इसका इसमें कनेक्ट होना चाहिए, तो इस पर हम क्लिक करते हैं और इसको पेरेंट्स इसको बना देते हैं। आप देख सकते हैं इस टाइप से जो है ये Parenting हो गया है। अगर आप मैं दिखाऊं इसको, अगर बॉडी को मूव करते हैं, देखिए इसका पैर भी इसके साथ साथ मूव हो रहा है और पैर जो है इंडिविजुअल भी मूव होगा। आप पैर में हमने इसको Parenting किए तो पैर को अगर मूव करते हैं, देखिए ये नीचे का जो है पूरा जो है एनिमेट हो रहा है। और इसी टाइप से हम इसको भी जूता के साथ हमने पेरेंट किए। और इसी टाइप से हम क्या करेंगे, इसको भी पेरेंट बनाएंगे। इसको हम बनाते हैं पेरेंट बॉडी के साथ में इस टाइप से, और इस वाले को हम बनाएंगे इसके साथ में, और ये जो है इसके साथ में। इस टाइप से हमारा ये पैर भी आप देख सकते हैं पेरेंटिंग हो गया है। इसी टाइप से हम हाथ को भी क्रिएट करेंगे। पहला जो ये हाथ है इसको हम बॉडी से कनेक्ट करेंगे, और उसके बाद जो मिडिल हाथ है इसको हम इस वाले अपर हाथ से, और इसको भी हम इससे कनेक्ट करेंगे। इसी टाइप से इस सर वाले हाथ को भी हम इसको हम बॉडी से कनेक्ट करेंगे, और मिडिल वाले को टॉप से, और जो ये है ये इससे। इस टाइप से पेरेंटिंग हो गया है। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, ये हेड जो है, हेड को हम भी है बॉडी से कनेक्ट करेंगे, और जो ये लिप्स है इस लिप्स को हम जो है इसके हेड से कनेक्ट करेंगे। तो इस टाइप से आप देख सकते हैं हमारा पेरेंटिंग जो है प्रॉपर क्रिएट हो गया। अगर मैं अभी किसी भी चीज़ को एनिमेशन कराऊं, जैसे मान लीजिए मैं इसको आपको एक वॉक करके दिखाता हूं, इसको हम तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम जो है तीस फ्रेम तक लेते हैं। यहाँ पे मैं एफ फाइव प्रेस करता हूँ और इसको मैं क्या करता हूँ, इसके आई बंद होने तो इसके अंदर जाते हैं, और अंदर जाने के बाद हम क्या करेंगे, इसको कम करते हैं, इसको हम कम करेंगे। अब इसके बाहर जाते हैं और हम इसको एनिमेशन करेंगे तीस फ्रेम तक। तो हम क्या करते हैं, इसको हम इस टाइप से करते हैं और इस पैर को हम आगे करते हैं। इस टाइप से हमने एक स्टेप तैयार किए। और यहाँ पे आने के बाद मैं क्या करता हूँ, एफ सिक्स लगाता हूँ और ये दोनों हमारा सेम स्टेप होगा, और बीच में हम एक एफ सिक्स लगाते हैं और यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपोजिट करेंगे। इसको हमने पीछे किए, इस वाले को हम आगे करते हैं और इसको मैं थोड़ा सा इस टाइप से कर लेता हूँ। इस पैर को हम पीछे करेंगे, इसको आगे करते हैं और ये हेड है इसको हम इस टाइप से कर देंगे, एक एक कुछ इस टाइप से।
अब देख सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, एक बीच में फ्रेम क्रिएट करते हैं, एफ सिक्स लगाते हैं और यहाँ पे एक बीच में फ्रेम करते हैं, एफ सिक्स लगाते हैं। यहाँ पे आने के बाद मैं क्या करूँगा, इस पैर को हम करेंगे आगे की ओर थोड़ा सा और इसको मैं करूँगा इस टाइप से पीछे। अभी देखिए यहाँ पे आया, ये जो है उठ के इस तरफ आया और इसी टाइप से जब यहाँ पे आता है तो हम क्या करेंगे, इस पैर को हम थोड़ा सा आगे की ओर करेंगे और इसको मैं पीछे की ओर कर देता हूँ इस टाइप से। इस टाइप से हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जब है आता है तो मैं इस बॉडी को थोड़ा सा नीचे करूँगा और यहाँ पे भी सेम करूँगा और यहाँ पे भी सेम करूँगा। इस टाइप से हो गया हमारा। देखिए Parenting हमने पहले कर दिए थे और इसको मैंने वॉक भी कर दिए। तो Parenting जब कर लेते हैं तो जो है इसको WalkAnimation या कोई भी तरीके का जिसको जो है बॉडी मूवमेंट कराना बिल्कुल आसान हो जाता है। अगर हम इसके बाहर जाते हैं और 30 फ्रेम पे हम फ्रेम क्रिएट करते हैं और कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं, आप देख सकते हैं इसका जो है बिल्कुल परफेक्ट हमने इसके जो है वॉक का एनिमेशन लगा दिया हूँ। तो इस टाइप से दोस्तों कोई भी कैरेक्टर को अगर Parenting करना हो तो कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.